नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Sports Knowladge. तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं संदेश झिंगन के बारे में। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि संदेश झिंगन को यहाँ पर अर्जुना अवार्ड के लिए घोषित किया गया है और अब फाइनली प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के हाथ से उनको यहाँ पर उनका अवार्ड मिल चुका है, जो कि आप लोग फिलहाल स्क्रीन पर देख सकते हो। तो गाइस ये मूवमेंट इंडियन फुटबॉल और संदेश झिंगन का करियर में उनके लिए एक सबसे बड़ा अचीवमेंट है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए afc asian cup के लिए, तो गाइस afc asian cup 2027 होस्ट करने के लिए इंडिया ने यहाँ पर सारा डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया है एएफसी कॉन्फ्रेंस के हाथों में। और guys Qatar, Iran, Saudi Arabia और उज्बेकिस्तान के साथ साथ इंडिया भी अब उसी लिस्ट में आ चुका है जिन्होंने afc asian cup 2027 होस्ट करने के लिए बहुत ही जबरदस्ती के साथ उत्सुकता दिखाया है। तो गाइस हम लोग आशा करते हैं कि afc asian cup 2027 India के अंदर खेला जाए। तो गाइस अब देखने के बाद ये होंगे कि आगे जाकर इस चीज के बारे में क्या अपडेट्स निकल कर आते हैं। और हमारा अगला अपडेट्स निकल कर आए हैं भाई बार्थोलोमी Ogbeche के बारे में। तो गाइस फाइनली बार्थोलोमी Ogbeche यहाँ पर Kerala blasters एफसी के साथ ऑफिशियली part ways हो चुका है और आप मुंबई सिटी एफसी उनको साइनिंग करने का बहुत ही नजदीक आ चुका है। और अब हमें सिर्फ यही देखना है कि ये साइनिंग ऑफिशियल तरीके से कब अनाउंसमेंट किया जाता है। और इसके बारे में अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहना। नेक्स्ट अपडेट निकल कर आए हैं Albert roca के बारे में। तो गाइस हैदराबाद एफसी के साथ Albert roca दो साल का डील में यहाँ पर उनका न्यू हेड कोच के तौर पर साइनिंग किया था। लेकिन गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि एफसी Barcelona का new head coach Ronald Koeman के द्वारा यहाँ पर Albert roca को अप्रोच किया गया है उनका कोचिंग स्टाफ में ज्वाइन करने के लिए, और उसी वजह से Albert roca एक म्यूचुअल एग्रीमेंट के दौरान हैदराबाद एफसी के साथ फाइनली part ways हो चुका है। तो गाइस हैदराबाद एफसी के साथ part ways होने के बाद Albert roca यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म तरीके से ज्वाइन हो चुका है एफसी Barcelona के साथ उनका न्यू फिटनेस कोच के तौर पर। और गाइस एफसी Barcelona के साथ ये उनका पहला एग्रीमेंट नहीं है, इससे पहले भी Albert roca एफसी Barcelona का कोचिंग स्टाफ के साथ लगातार पांच साल काम कर चुका है। तो गाइस एफसी Barcelona में ज्वाइन करने के बाद Albert roca यहाँ पर हैदराबाद एफसी को एक स्पेशल थैंक्स कह चुका है उनके साथ एक म्यूचुअल डिसीजन लेने के लिए, जिस वजह से आज वो एफसी Barcelona के साथ ज्वाइन कर पाए। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि आगे जाकर अगर उनको मौका मिले तो हैदराबाद एफसी के साथ काम करने के लिए वो जरूर तैयार है। और आप बात कर लेते हैं भाई नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का एक साइनिंग पॉसिबिलिटी के बारे में। तो गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को अपडेट्स दे दिया था कि नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का golkeeper पवन कुमार जमशेदपुर एफसी में ऑफिशियली कंफर्म तरीके से ज्वाइन हो चुका है, जिसके वजह से भाई Pawan Kumar North East United FC का स्क्वाड में जो सेकंड चॉइस golkeeper के तौर पर शामिल था वो स्लॉट अब पूरी तरीके से खाली हो चुका है। तो गाइस उन्हीं का रिप्लेसमेंट को ढूंढते हुए यहाँ पर North East United FC sign करने वाले हैं चेन्नई एफसी से संजीवन घोष को। थोड़े दिन पहले ही मैंने आप लोगों को ये न्यूज दे दिया था कि North East United FC Sanjiban Ghosh को साइन करने वाले हैं, लेकिन ये रूमर सब बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से निकल कर आए हैं क्योंकि गाइस उनका जो सेकंड चॉइस golkeeper था पवन कुमार वो उनका स्क्वाड से बाहर हो चुका है और अब संजीवन घोष का नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी में आने के लिए एक बहुत ही बड़ा पॉसिबिलिटी बन चुका है। तो गाइस संजीवन घोष एक उनतीस वर्षीय इंडियन golkeeper है जिन्होंने आई लीग में मुंबई फुटबॉल क्लब और आईएसएल के अंदर दिल्ली डायनामोज एफसी, जमशेदपुर एफसी और चेन्नई एफसी के लिए खेला है।
और आप इनको साइनिंग कर सकते हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी। तो गाइस चलिए आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना और इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जुड़ी नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर देना, ताकि आगे जाकर कोई भी इंडियन फुटबॉल से जानकारी आप हमारे चैनल पर मिस ना करें। और कोई भी जानकारी के बारे में अगर आपका दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय।